हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम एवीज के क्लासिफिकेशन में जो सब क्लास नियोनिथिस है उसके दूसरे सब ऑर्डर सुपर ऑर्डर पैलियोग्नेथी या रेटिटी के ऑर्डर्स और बाकी के सुपर ऑर्डर्स के बारे में स्टडी करेंगे। तो पहला जो ऑर्डर है जो कि सुपर ऑर्डर पैलियोग्नेथी या रेटिटी में इंक्लूड किया जाता है वो है ऑस्ट्रिचेस का एक ऑर्डर स्ट्रूथियोनिफॉर्मिस। तो जैसा कि मैंने आपको पहले के वीडियोस में बताया था कि पैलियोग्नेथी या रेटिटी फ्लाइटलेस बर्ड्स हैं, लेकिन इसमें केवल चार सुपर चार ऑर्डर्स को ही हम सही मायने में फ्लाइटलेस बुला सकते हैं। एक ऑर्डर उसमें जो कि टेनेमीफॉर्मिस का है वो फ्लाइंग बर्ड्स का बर्ड्स का होता है, यानी वो फ्लाइटलेस नहीं होती, और बाकी के दो ऑर्डर्स जो है वो एक्सटिंक्ट है। तो केवल चार ऑर्डर्स ऐसे हैं जो कि लिविंग फ्लाइटलेस बर्ड्स के हैं, जिनमें पहला आता है स्ट्रूथियोनिफॉर्मिस। ये ऑस्ट्रिचेस का ऑर्डर है। इस ऑर्डर में ऑस्ट्रिचेस को इंक्लूड किया गया है। ऑस्ट्रिचेस काफ़ी बिग साइज़ की बर्ड्स होती हैं, कर्सोरियल बर्ड्स हैं, यानी ground running ground dwelling birds होती हैं। लेग्स इनके स्ट्रांगली डेवलप्ड होते हैं और दो ही टोज लेग्स में पाए जाते हैं जो कि तीसरे और चौथे नंबर के। टेरेस्टेरियल हैं, इसलिए ये जो है फ्लाइटलेस हैं। इनमें फेदर्स जो हैं वो पाए तो जा रहे हैं, लेकिन उनमें किसी भी तरह का लॉकिंग मैकेनिज्म नहीं पाया जाता, ना ही उनमें तो वो कर ना ही वो फ्लाइंग के लिए अडेप्टेड हैं। इनके स्टर्नम में कील भी नहीं है, यानी कीललेस स्टर्नम इनमें पाया जाता है क्योंकि आ, क्योंकि आ, ये फ्लाइंग के लिए अडेप्टेड नहीं है, तो इनमें फ्लाइट मसल्स नहीं है और इसलिए इनमें कील भी एबसेंट होता है। पाइगोस्टाइल इनमें एबसेंट है। तो जो फेदर्स थोड़े बहुत पाए जाते हैं वो काफ़ी स्पार्सली यानी दूर दूर अरेंज्ड हैं और आफ्टर शेफ्ट के बिना होते हैं। इसके एग्जाम्पल्स हैं ट्रू ऑस्ट्रिचेस जो कि अफ्रीका और वेस्टर्न एशिया में पाई जाती हैं। इसकी जो इसका नाम है स्पीशीज़ का वो है स्ट्रूथियो कैमेलस। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था, ये जो फ्लाइटलेस बर्ड्स के ऑर्डर्स हैं ये डिसकंटिन्यूस डिस्ट्रीब्यूशन शो करते हैं। तो इनमें से ऑस्ट्रिचेस जो हैं अफ्रीका या वेस्टर्न एशिया में पाई जा रही हैं और बाकी के जो ऑर्डर्स हैं वो अलग-अलग सदर्न लैंड मासेस पे पाए जाते हैं, साउथ हेमिस्फेयर में ही पाए जाते हैं। हालांकि नॉर्थ हेमिस्फेयर में इनके फॉसिल्स ज़रूर देखने को मिलते हैं। तो इसके बेसिस पे कहा जा सकता है कि वहाँ पर इनका ओरिजिन हुआ किसी फ्लाइंग एंसेस्टर से और इन्होंने सेकेंडरली जो है फ्लाइंग फ्लाइटलेस होने के लिए अडेप्टेशन इनमें हुई।
अगला जो ऑर्डर है वो है रिफॉर्मिस, जिसमें रिया जो बर्ड है उसको इंक्लूड किया गया है, जो कि ऑस्ट्रिच से काफ़ी मिलती जुलती है। इन्हें अमेरिकन ऑस्ट्रिचेस कहा जाता है। साउथ अमेरिका में पाई जाती है रिया अमेरिकाना। इसके हर लेग में तीन क्लॉड टोज पाए जाते हैं। स्टर्नम में कील एब्सेंट है। इनके फेदर्स में भी आफ्टर शेफ्ट जो एक टफ्ट होता है फेदर्स का, वो नहीं पाया जाता। दो स्पीशीज़ हैं इसकी साउथ अमेरिका में, जो कि साउथ अमेरिका के जो पेम्पास जो प्लेन्स हैं वहाँ पर ये रहती है। इसके बाद नेक्स्ट ऑर्डर जो कि फ्लाइटलेस बर्ड्स का है वो है कैसुरीफॉर्मिस का। कैसुरियस जिन्हें जनरली कैसुवेरीज बुलाया जाता है, ये ऑस्ट्रेलिया न्यू गिनिया में पाई जाती हैं और साथ में इनमें ईमूज जो न्यूजीलैंड में हैं उनको भी इंक्लूड किया जाता है। इनकी खास बात है कि इनमें हेड पर एक कॉम लाइक स्ट्रक्चर जो है वो पाया जाता है। फेदर्स में आफ्टर शेफ्ट पाया जाता है जो कि बिल्कुल शेफ्ट के बराबर होता है लेंथ में। नेक और बॉडी पर काफ़ी डेंस फेदर्स जो है इनमें देखने को मिलते हैं। ऑस्ट्रिच के बाद ईमू जो बर्ड है वो लार्जेस्ट लिविंग बर्ड है ऑस्ट्रिच के बाद। दो स्पीशीज़ है इसकी जो कि कन्फाइंड रहती हैं ऑस्ट्रेलिया में। इसके अलावा जो कैसोवेरीज हैं वो तीसरे नंबर की लार्जेस्ट फ्लाइटलेस बर्ड्स हैं जो कि ऑस्ट्रेलिया, न्यू गिनिया और एडजेसेंट आइलैंड्स पर पाई जाती हैं। करीब 20 के करीब इनकी स्पीशीज़ या सब स्पीशीज़। नेक्स्ट ऑर्डर है एप्टेरी एप्टेरिजीफॉर्मिस का, जिसमें कि कीवीज आती है न्यूजीलैंड की, जिनमें फेदर्स जो हैं वो थोड़े ब्रिसल लाइक होते हैं और साथ में ये सबसे स्मॉलेस्ट लिविंग फ्लाइटलेस बर्ड्स हैं। इनका साइज़ एक डोमेस्टिक हैन के बराबर होता है। इनके लेग्स में तीन टोज पाए जाते हैं आगे की तरफ, एक हेलिक्स और पाया जाता है पीछे की तरफ। विंग्स इनके वेस्टिजियल हैं। इनकी जो चोंच है, बिल जो है वो काफ़ी लंबी होती है और उसकी टिप पर जो है नॉस्ट्रिल्स पाए जाते हैं। एक कीन सेंस ऑफ स्मेल देखने को मिलती है इनमें, जो कि यूनिक है बर्ड्स के मामले में, क्योंकि जनरली बर्ड्स में स्मेल का जो स्मेल का जो फंक्शन है वो इतना अच्छा नहीं मिलता, लेकिन इनमें जो है अच्छी खासी कीन सेंस ऑफ स्मेल मिलती है। नॉक्टर्नल होती हैं ये, बरोइंग होती हैं, साथ में ये अपनी स्मेल की स्मेल की जो इनकी क्षमता है उसकी सहायता से वॉर्म्स या इंसेक्ट्स जो हैं उन पर प्रे करती हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट ऑर्डर है वो है दो एक्सटिंक्ट ऑर्डर्स हैं फ्लाइटलेस बर्ड्स की। पहला ऑर्डर है डिनोनिथिफॉर्मिस, दूस, दूसरा ऑर्डर है एपियोर्निथीफॉर्मिस का। ये जो डिनोनिथीफॉर्मिस हैं, इसमें मोआज आती थी न्यूजीलैंड की, जो एक्सटिंक्ट हो गई हैं nearly seven hundred years ago. Wings इनमें एबसेंट थे, ये लार्ज साइज़ की बर्ड्स थी, काफ़ी बड़े इनके लेग्स होते थे, फोर टूज पाए जाते थे इनमें। एपियोर्निथीफॉर्मिस की बात करें, ये इनको एलिफेंट बर्ड्स बुलाया जाता है। ये भी जायंट साइज़ की हैं और ये मोआस के बाद एक्सटिंक्ट हुई हैं, यानी रिसेंटली एक्सटर्मिनेशन हुआ है इनका। इनके विंग्स विंग्स जो हैं वो काफ़ी छोटे और लेग्स पावरफुल और फोर टू लेग्स जो इनमें पाए जाते हैं। इसमें आती हैं एलिफेंट बर्ड्स अफ्रीका और मेडागास्कर की। इसके बाद देखते हैं लास्ट ऑर्डर है टिनेमीफॉर्मिस का, जो कि सही मायने में देखा जाए तो फ्लाइटलेस बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इनमें स्टर्नम कील भी है, इनमें विंग्स भी पाए जाते हैं, लेकिन ये फ्लाइंग करने की बजाय रनिंग बर्ड्स हैं, कर्सोरियल बर्ड्स हैं। ये स्मॉल साइज़ की होती हैं, पाइगोस्टाइल में रिड्यूस्ड होता है। इसका एग्जाम्पल है टिनेमस। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट सुपर ऑर्डर, जो सुपर ऑर्डर पेलियोग्नेथी के बाद जो नेक्स्ट सुपर ऑर्डर आता है नियोनिथिस सब क्लास में, वो है एम्पिनी, जिसमें कि एक ऑर्डर इंक्लूड किया गया है स्पिनिसीफॉर्मिस का, जो कि एक्वेटिक बर्ड्स हैं, मॉडर्न बर्ड्स हैं, फ्लाइटलेस होती हैं, पेडल लाइक विंग्स पाए जाते हैं। इनके जो फोर लिम्स हैं वो एक्चुअली पेडल लाइक हो गए हैं ताकि इन्हें स्विमिंग में सहायता मिल सके। फीट इनके वेब्ड होते हैं और इनकी बॉडी पे जो फेदर्स हैं बहुत ही स्मॉल होते हैं और स्केल की तरह उनकी बॉडी को कवर कर रहे हैं। स्किन के नीचे थिक लेयर मिलती है फैट की, जनरली सदर्न हेमिस्फीयर में पाई जाती है, काफ़ी ठंडे इलाकों में। तो इसका एग्जाम्पल है पेंगुइन्स, जो कि सदर्न हेमिस्फीयर में रहती हैं। नेक्स्ट सुपर ऑर्डर है इसके बाद न्यूयोग्नेथी या कैरिनेटी का। न्यूयोग्नेथी यहाँ पे जो शब्द यूज़ किया जा रहा है न्यू जॉ के लिए, क्योंकि इनका जो जॉ है वो पेलियोग्नेथी हाँ, जो सुपर ऑर्डर है उससे थोड़ा अलग होता है। उनमें वोमर जो है पेलियोग्नेथी जो जॉ होता है उसमें वोमर जो है लार्ज होता है, इससे पैलेटाइन्स मीट नहीं कर पाते, लेकिन यहाँ नियोग्नेथी में जो वोमर है बोन वो काफ़ी छोटी होती है, जिससे पैलेटाइन्स जो हैं जो पैलेट फॉर्म कर रही हैं वो आपस में मिल सकती हैं। इसके अलावा इन्हें कैरिनेटी बुलाया जाता है क्योंकि इनमें कील पाया जा रहा है। तो इसमें जो आज की मॉडर्न बर्ड्स हैं जो कि यूजुअली बहुत ही स्मॉल साइज़ होती हैं, फ्लाइंग बर्ड्स होती हैं, नेस्टिंग बर्ड्स होती हैं, इनको इंक्लूड किया जाता है। मोर देन हाफ स्पीशीज जो है इसकी वो एक ही ऑर्डर को बिलोंग करती हैं, वो है पैसेरीफॉर्मिस, इनको पर्चिंग बर्ड्स बुलाया जाता है। विंग्स इनके वेल डेवलप्ड होते हैं, इंटरलॉकिंग मैकेनिज्म पाया जा रहा है फेदर्स में, और रेक्ट्राइसिस प्रेजेंट होते हैं, रेगुलरली अरेंज होते हैं, टेराइली रेगुलर होते हैं, यानी इसके अलावा ऑयल ग्लैंड इनमें प्रेजेंट होता है। स्कल सुचुर्स जो हैं वो बहुत अर्ली डिसअपेयर हो जाते हैं, जबकि पैलियोग्नेथी में स्कल के बीच की जो सुचुर्स हैं वो काफ़ी एडल्ट स्टेज पर तक बनी रहती हैं, काफ़ी लेट डिसअपेयर होते हैं। स्टर्नम में वेल डेवलप्ड कील पाई जा रही है, अनसीनेट प्रोसेस पाए जा रहे हैं थोड़े से क्रिप्स में। तो ये सभी इनकी एडेप्टेशन है फ्लाइंग के लिए, जो कि पैलियोग्नेथी में क्योंकि वो फ्लाइटलेस बर्ड्स हैं उनमें ये एबसेंट रहती हैं, लेकिन इनमें ये प्रेजेंट है क्योंकि पूरी तरह से अडेप्टेड हैं, फुली अडेप्टेड होती हैं आर्बोरियल लाइफ के लिए। पाइगोस्टाइल इनमें पाया जाता है, क्लेविकल्स वेल डेवलप्ड हैं, पेक्टोरल मसल्स लार्ज हैं। इनके यंग वंस आल्ट्रीशियस होते हैं, तो इनमें पेरेंटल केयर देखने को मिलती है। जनरली एक नेस्ट बनाती हैं और उसमें अपने एग्स ले करती हैं, फिर इंक्यूबेशन के थ्रू जो उनका डेवलपमेंट होता है। साथ में जो यंग वंस निकलते हैं वो अल्ट्रीशियस होते हैं, यानी कि फुली डिपेंडेंट हैं पेरेंट्स पर। पूरे वर्ल्ड में इनका डिस्ट्रीब्यूशन है और इस सुपर ऑर्डर में कई सारे ऑर्डर्स इंक्लूड किए जाते हैं। तो इसमें आर्बोरियल बर्ड्स आती हैं, स्विमिंग डाइविंग बर्ड्स इनमें इंक्लूड की गई हैं। इसके अलावा शोर बर्ड्स, वेडिंग बर्ड्स या जो बर्ड्स ऑफ प्रे हैं और एरियल बर्ड्स, कई ग्रुप्स इनमें बनाए जा सकते हैं। तो कुछ जनरल ऑर्डर्स की बात करें तो इनमें एक ऑर्डर आता है पैसेरीफॉर्मिस का, जिसका मतलब है एक्चुअली स्पैरो से। लार्जेस्ट ऑर्डर है बर्ड्स का ये, क्योंकि इसमें जो बर्ड्स की स्पीशीज़ हैं हाफ से ज़्यादा स्पीशीज़ जो है नोन स्पीशीज़ वो इसमें इंक्लूड की जाती हैं। इनके फीट अडेप्टेड होते हैं पर्चिंग के लिए, पर्चिंग मैकेनिज्म जिसके थ्रू ये बर्ड्स जो हैं जब किसी भी ट्विग पे या पेड़ पे जो डाली या टहनी पर बैठती हैं तो इनके जो टोज़ हैं वो अपने आप ही लॉक हो जाते हैं इस पोजीशन में कि ये वहाँ से गिरती नहीं है, तो इसे पर्चिंग मैकेनिज्म कहा जाता है। इसका अच्छा एग्जांपल है पैसर डोमेस्टिकस, जो कि कॉमन हाउस स्पैरो है। इसके अलावा इसमें common house crow, Indian jungle crow, myna, tailor bird, magpie, crossbill, starling, ये सब इंक्लूड किए गए। नेक्स्ट ऑर्डर है कोलम्बी फॉर्मिस, जो कि डव्स का ऑर्डर है, पिजन्स का ऑर्डर है, जिसमें कोलम्बा लिबिया जैसे ब्लू रॉक पिजन कॉमनली देखने को मिलता है, उसे इंक्लूड किया गया है। इसके अलावा सिटेसी फॉर्मिस जो ऑर्डर है पैरट्स का, पैराकीट्स का, लव बर्ड्स का, इसमें सिटाकुला यूपेट्रिया जो कि इंडियन पैराकीट है जो कॉमनली देखने को मिलता है, उसे इंक्लूड किया गया है। एक और ऑर्डर है फिर गैलीफॉर्मिस, जिसमें जनरली जो है आपके फाउल आते हैं, red jungle fowl, gallus, pea fowl, quail, pigeons इनमें इंक्लूड किए गए। इसके बाद जो है एक नेक्स्ट ऑर्डर है ग्रुई फॉर्मिस का, जिसमें कि थोड़ी बड़ी साइज़ की बर्ड्स होती हैं। फॉर एग्जांपल इसमें बस्टर्ड को इंक्लूड किया गया कॉरियोटिस, जो कि राजस्थान की स्टेट बर्ड भी है, Choriotis nigriceps bustard, great Indian bustard.